बहुती गंबीर विशे पर बहुत चल रही है मैं सुन रहा था सभी को सबसे पहले तो मुझे एक बात की समझ नहीं आई के सतापक्ष कॉंग्रिस के शाषन के दंगे गिना रहा है इदर वाले उनके दंगे गिना रहे हैं ये कुई मुकाबला नहीं है कि किसके शाषन में कितने दंगे हुए दंगे चाहे बीजेपी के शाषन में हो चाहे कॉंग्रिस के शाषन में हो उसमें मरता इंसान है तो जो दिल्ली में हुआ पुरे देश ने देखा इनके बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा डीसीपी को शर्यां बोल रहे थे वीडियो उसका दस्तावेज है कि आपकी जरूरत नहीं है हम आख खुद निपट लेंगे उसको उसी वक्त क्यों नहीं गिर्फतार किया गया उसको उसी वक्त उस पर एफ़ायर क्यों नहीं की गई और तीन दिन तक दिल्ली की पुलिस क्या कर रही थी जब दिल्ली की पुलिस ने आमादी पार्टी के किसी MLA पर कुछ धूठा मुकतमा करना होता है तो एकदम से आजाते हैं आदे घंटे में चुने हुए मुख्य मंत्री के घर पे चापा मारने आदे घंटे में पहुंचाते हैं चुने हुए मुख्य मंत्री के दफ्तर में पहुंचाते हैं तब बड़ी तेजी दिखाते हैं इस वक्त तीन दिन क्यों लावार छोड़ दिया गया दिली के जमनापार राके को पहले 84 में तीन दिन फौज नहीं गई थी अब तीन दिन पुलिस नहीं गई देखे इसमें हिंदू भी मरे हैं मुस्लिम भी मरे हैं हिंदूं की दुकाने भी जली हैं, मुस्लिमों की दुकाने जली हैं, जब चनाप परचार चल रहा था महोदया, मैं भी चनाप परचार कर रहा था दिल्ली में, हम लोग बात कर रहे थे, सुकूलों की अच्छी सिक्षा की, हम लोग बात कर रहे थे, मुहला क्लीनकों की, हम ल तो यह नहीं प्रवादी को और कपल मिच्छा कह रहा था इंडिया वर्सिस पाकिस्तान है क्या जे कुई मैच हो रहा था अगर ग्राय मंत्री कह रहे हैं इतनी जोर से बतन दबाओ क्रांट शौहीन बाग तक जाए अगर ग्राय मंत्री ने बोलना ही था तो यह कहते हैं कि इतनी जोर से बतन दबाओ क्रांट आमादी पार्टी को लगे क्रांट कॉंग्रिस को लगे यह शौहीन बाग का क्या मतलब हुआ तो इन्हों ने कुनून बनाया है और आर्विन केजिरिवाल को कह रहे हैं आप वहाँ शौहीन बाग क्यों नहीं गए बही क पूरे लाख्य में एक ही रांकी बाहर से गुंडेल आ उनको फूल में घ्राइगा उनके खाने पीने का प्रवंद किया गया और वो आते थे काम करके अपना फिर सुबहा चले जाते थे इस पूंसर दंगे हैं यह स्पोंसर दंगे हैं क्योंके इनको दंगे करवाने हाते है और पर दो मुझे कोई पर भाह निसा पर मंटुरी वहां नहींगे जोगी जी मुक्खे मंत्री यूपी के जोगी जी यहां पर के है रहे हैं अर्विंद केज़वाल रासंग बादी है अज़ोझाइ मुझे यह बनाता आ क्या कोई आतंग बादी मौहला के लिम ली खुलबाता है क्या कोई आतंग बादी किसी छौधी जवान की शहादत पर और जब किसी दिल्ली के पुलिस प्वारे की जूटी दूरान शादे के बाद एक क्रोड रुपय के चेक लेके जाता है तो दिल्ली बादा ने बता दिया, इलेक्शन में के अर्विन के लिवाल असन बादी नहीं, उनका बेटा है, उनका भाई है और मैं कमपन्सेशन की बात करता हूँ, सर दास लाख रुपया दिल्ली गॉर्मिंट उनको दे रही है जिनके यहां मौत हो गई और पांच लाख रुपया पर फलोर जिनके घर जल गए, तो अगर चार फलोर का घरा तो बीत लाख मिलेगा किराएदार को भी एक लाख रुपया उसके समान का मिलेगा, धाई लाख रुपया जो पार्चली घर जले उनका मिलेगा आज दुपहर तक महोद्या 6 क्रोड रुपया हम मौपजा के रूप में बाढ़ चुके हैं मैं यही कहूँगा आखर में, मैं यही कहूँगा आखर में, के लंदे सफर को मीलों में मत बाढ़ ये, कौम को कभीलों में मत बाढ़ ये, एक बेहता दर्या है मेरा भार्त बेच, इसको नभीयों और जीलों में मत बाढ़ ये असाओ दिन अवेसी जी